असलाम अलेकों, वेलकम टो सुहने की धुनिया और आज मैं आ चुकी हूँ बॉट बैसन ब्रेफास करने और यहां पूरी बॉट बैसन फूड स्ट्रीट है डिफेंस की तो आपको मैं दिखा सकूँ कि मैं पूछ सरे स्र्चान है जैसे कि पैटक देरा इस टाइप के बहुत सरे स्रॉण हैं लेकिन मैं आज आई हूं तंदूरी हट में क्यूक시면 का जो सब построat और रसट्रोयंट तो इनकी दो हिस्से बने वे एक ही इतना बड़ा सा होटल है लेकिन इन्होंने मतलब उसोंना कमबाइन करके बनाए वह एक इस तरफ इस तरफ दोनों जगह इन ही हैं जैसे ही मैं इंटर हुई तो मुझे फॉरन से एक बात क्लिक हुई कि जो शेनाई ड्रामा है उसमें भी इधर ही बैट कर ब्रेकफास्स कर रह अब आगेते हमां आपको तो पता हुए आपको लगा था जाती हम जा खाना बन रहा है यहां बन रहा है तो यह हमनमने सोचा जाविशा कि अंदर इसी में बैट जाते ही और एसी बीलगा था तो अंदर की तरफ बैट जब वेल्कम दिखनारा की दुनियता आज मैं आज चुकिए तंडूरी हट बहुत बेर्सन में की स्ट्रीट रही तो मैं आज आज आपको सब्सक्राइब नास्ते का रिवी जैने वादी हूँ और मैं आपको मैंनू भी शोड़े हूँ मैंनू में इसलिए आपको शोड़े हूँ कि अगर आपको स्क्रीन शोट लेनी है तो आप ले लो ये रोक कर और ताकि आपको आइडिया भी होना कि मतलब यहां का जो प्राइसी से मौ कित हिसाफस हैं तो वैसे तो मैं इस व्लॉक में आपको इतना अच्छा रिवियू मतलब फुल डिटेल बताती हूं जहां भी चाती हूं मतलब बिल्कुल ओनर्स रिवियू देती हूं तो मैं आज आपको बिल्कुल ओनर्स रिवियू दूँगी आप बेफिकर ने मतलब व्लॉक देखकर आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए आजाएं तो उल्हार चाहिए माशनला नहारी कैसी बताओ बहुत जवाब नहीं जावाब नहीं आपको पूरे नम्र दे दिया है आप नाचते हैं तो मैंने सबसे पहले जो खाने में चीजे और किये नाश्टे के लिए मैंने यहा हलवा पूरी मंगवाईये और मैंने मतल स spite की चीज प्राथा, मैंने उन्मेंसे पूचा कि आब मुझे बस यह बता दें जो यहां की फैमल्स डिशित्स हैं और जह Capital, जिस प्राथा यहां चलती हैं तो वैसे तो यहाँ मैन्यों देखकर आपने अंदाजा लगा लिए होगा यहाँ बहुत समान है लेकिन मैंने यहाँ पे फिर निहारी ओडर की और मैं आपको आगे चलके फुल बता रहूं कि एक एक चीज के हिसाब, प्राइसे और टेस्ट वगेरा मैं लाइन से शुरू करती हूँ, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि जो चीज पराठा था, उसके जो प्राइस थे वो थे 5.50 और वो 4 पीसिस थे और मतलब मैंने अपनी लाइफ में हर जगा का चीज पराठा मुस्टली ट्राइ किया है, लेकिन मुझे चीज ही नहीं नजर आती है, हर जगा इतनी इतनी से आती है लेकिन इनके पराठों में बाकाइदा बहुत जादा चीज थी और जो पीजा फ्लेवर था, मतलब अंदर से ऐसा लगा था पीजा खा रहे हैं मतलब बहुती आला था, मैंने इसमें 10 में से 10 नमबर दे दी है और उसके बाद बात की जाए ना, अगर हलवा पूरी की तो हलवा पूरी को मैं सिर्फ इनको 6 नमबर दूँगी 10 में से इसलिए क्योंकि जो इनके हलवा पूरी थी, जो इसका हलवा था उसमें जाइका मुझे नहीं मिला, उसमें एक अजीव सी तेल की खुश्बू थी और हलवा पूरी इनकी एवरिश थी जैसे नॉर्मल शॉप में होती है, वैसी थी और मतलब के जैसे के आपने मेरा एक व्लॉग अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं मैंने एक संडे ब्रेकफास व्लॉग बनाया है, वहां स्पेशल फिर्फ हलवा पूरी मिलती है तो महां का जो हलवा पूरी थी वह बहुत लजीज थी, तो आपको अगर हलवा पूरी खानी है तो आपको मेरा व्लॉग देखना पड़ेगा कराची की सबसे बैस हलवा पूरी उदर है इनकी हलवा पूरी की एक मुझे थोरी सी ये बात भी गलत लगी की कि इन्हों ने एक एक सालन के प्राइस एटी-eटी रुपीज अलग दी है और पूरी के सालन ने तो यह चीज भी मैंने कहा रॉंग है प्राइस इनके ज़ादा थे, मानती हूं लेकिन जब मैंने इनकी निहारी ओडर की तो इन्ही ज्यादा लजीज थी यानि कि मतलब मैंने बहुत से कराची में निहारी खाई है जावेद निहारी और बहुत से अलग अलग निहारी खाई है वो इतनी ज्यादा हैवी होती है और वो उन्ट के गोश्की होती है लेकिन इनकी जो निहारी का जो मीड था वो बच्चिया के गोश्का था मतलब वो बह उसके साथ खाने में बहुत मज़ा हैं और जो बद यह आजाती मिशाएं की कि एक प्लेट निहारी की नोने 8.50 थी की दिए तो बहुत महेंगी थी और जो पाई की एक प्लेट थी वह 550 की थी लेकिन मैंने बुला मैं निहारी ट्राइ करती हूं क्योंकि निहारी मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है तो मतलब इनके निहारी अच्छी तो पाए भी अच्छी होंगे लेकिन प्राइसिक बहुत हाई थे और दूसरा सफाई का मुझे तो कोई खास ख्याल नहीं लगा क्योंकि जब मैंने से चाय मंगवा थे और वेटर बचारे इधर उधर मतलब फुल ओवर सर्वीज अच्छी नहीं थी और दूसरा सफाई का जो ख्याल था उसे रखना चाहिता सिर्फ दस में से च्छे नंबर दूंगी सफाई के ख्याल को उसके बाद हमने पापा से कहा कि पापा सी पोर्ट मॉनोरा सामने य अब तो पर पापा हमें यहां पर ले आए तो फिर वही बात आती है कि जब मैं अपने पाकिस्तान को देखती हूं वहां की चीजे यहां समंदर तो माशालला इतना खुफ सुरत है हमारा पाकिस्तान हर चीज है हमारे पाकिस्तान में फिर भी मैं बहुत से लोगों को देख है पाकستان की बुराई करए लेकिं मैं कहती हूं कि पाकिस्तान की अच्छाईों को भी दिखाना चाहिए जब मैं जा जाकर हर चीज़ देखी मतलब हर चीज़ पाकिस्तान inglés perfect है लेकिन सिर्फ एक ही प्रॉबलम है वो है सफाई मैं सीपोर्ट गई, मनोरा की तरफ गई लेकिन वह सफाई नहीं थी बाकी वो इतना प्यारा मनज़र था अल्ला की तरफ से बस सफाई हो जाए तब बात बन जाए अल्ला हाफिज अच्छा लगए तो प्लीस लाइक कर दें सबस्क्राइब कर दें आप लोगों की नहीं मैनत करती हो अगर अच्छा लगए तो सबस्क्राइब कर दिया करें बहुत शक्रिया, अल्ला हाफिज